हिमाचल जो ओल्ड पेंशन स्कीम लागू पहली कैबिनेट जो सुखु सरकार दा फैसला वादे मुताबक हिमाचल दी सुखु सरकार ने पहली कैबिनेट मेटिंग जो ही पुराणी पेंशन स्कीम दी बहाली दे मोहर लादती है लोडी मौके हिमाचल दे सरकारी मुलाजमा नो सुखु सरकार ने बटा तौफा दता है चोना तो पहला ओल्ड पेंशन स्कीम दा कॉंग्रेस ने वादा कीता सी आते सरकार देगा ठंतो बाद पहली कैबिनेट मीटिंग जो ही इस फैसली नो हरी चंडी दे दिती गई कॉंग्रेस ने चुनाबों से पहले एक वादा माचल परदेश के सरकारी करुचारी और अधिकारी उसे किया और हमने जो वादा किया था कि पहली कैबिनेट आज हमारी पहली कैबिनेट हुई जिसमें मंत्री मंडर ने ये फैसला किया कि जितने भी सरकारी करुचारी और अधिकारी है जिन्होंने परदेश में विकास की नई सीमाई निखी है ने आयाब स्ताफित किये है उन सब को तक्रेवन एक लाग चातिस हजार के ग्रीव ये सरकारी करुचारी जिनको ओर्ड पेंचन स्कीम का लाग आज से मिलना शुर्व होगे इतने भी मारे एक लाग च्छाटिस हजार करमचारी जाए वो बोर्ड के है तैव निखुबो के है ये कारपरिशन के है जो भी पैंशनस के तहत आठे प्रफुनाश के लिम के तहत लाया गया है तो सभी इस सर्कारी करमचारी अधिकारीओं को लोडी का यह तोफ़ा हमाच्छा करदेश की सर्कार के तहाष पर उन्हें धिया गया है 116000 कोising लोडी खुब धुटनाख से नहीं हिमाचल जो मौजूता समेच एक लख 36,000 मुलाजम ने जो नवी पेंशन स्कीम देते है तोंदेने अते होन जिना ते पुराणी पेंशन स्कीम लगू होन जा रही है सरकार देश फैसले नाल हिमाचल देश सरकारी खसाने ते करूणा दा वित्ती बोज़ भी पेंशन जा रहे है तकरीबन ग्यारा हजार क्रोड रुपे एक अते एरियर है एक हजार क्रोड इसका पड़ेगा तो 12,000 क्रोड रुपे ये है 75,000 क्रोड का करजा है 900 संस्तान खोल देते तो 22,000 क्रोड का करजा और बढ़ गया था लेकिन हमने फैसला किया इन सब आर्थिक संकट से जूजने के बाद भी हमारा जो वादा था उस वादे को नभाया चोड़ा तो पहला पुराणी पेंशन स्कीम दी बाहाली बटा मुदा सी हमाचल दे मुलाजम पुराणी पेंशन स्कीम दी बाहाली नू लेके लंबे समय तो परदाशन कारे साथ चोड़ा दोरान कॉंग्रेस ने हिमाचल दे लोका नाल सरकार बनन ते पुराणी पेंशन स्कीम दी बहाली दा वादा कीता सी अते पहली ही कैबिनेट जो इस वादे नू अमली ज्वामा पहना दता गया तो हम दस्दे आ के आखर दोमा स्कीमा दे विच फर्क की ए पुराणी पेंशन स्कीम दे तहत सरकारी निवेश दी स्कीम है जदकी पुराणी पेंशन स्कीम दे तहत आखरी बेसिक तनखा दा पंजाव थीसद मिल दै नवी पेंशन स्कीम दे बिच पुराणी पेंशन स्कीम दे मुकाबले काट तनखा मिल दी है जदकी पुराणी पेंशन स्कीम दे तहद हर महीने तैरकम ही मिल दिये नवी पेंशन स्कीम दे तहद तनखा जो 10 फीसद हिसा कट दै जदकी पुराणी पेंशन स्कीम दे विच फंड कटन दा कोई मता नहीं पुराणी पेंशन स्कीम दी बहाली देनाल ही हिमाचल दविच स्यासत भी गर्मा गई है। काफी चनोतियां आई। काफी वित्तिय बोज वगुत काइस का सफ पहीं है। लेकिन जब अपने आख लग लेकिंचाह happy पिछली सरकारम professors हमारी जूदी में क्या कर लगा कि जो सरकारी करमचारी अभी सरकार में काम कर रहे हैं सरकारी करमचारी में डैर हो चुके है उसका पिछली सरकार ने फिर्षाय सरकारी में रहे हैं 9,000 करोड़ पे का एर जो आज तक नहीं वी जो नोक्री लगे नैंबे है 3430 जो अभी नोक्री लगे दियुर्ट वुंका पड़ा ने जो सेलरी का जो नोक्री लगे है अभी वो की सेलरी का जो एरील हमारी अचीन प्रदेश सरकार को देऊ कि जिद्गी जी रहे हैं उनका 5226 क्रोड और जो अभी सिख्स टेक विशन लागू हुआ उसका धीये तक्रीवां एक हजार क्रोड ओपियस की उन्हों ने घोशना करी एक लाग छटिस हजार लोगों को ओपियस देनी की प्रदेश सरकार ने घोशना करी उसके बाद सीधा जो जो पैसा लिया है वो ओल्रेडी इंवेस्टेड हो चुका है और राष्ट्र निर्माण की ओर चल जा चुका है जब एक रिटायर होता है तो उसमें वो पैसा इंप्लॉई को दुगनी तादात के साथ मिलता है मैं आपके सामने लाना चाहूंगा कि 36 गड़ में भी ऐसी गो पूछ पाके गई है पर बावजू देश देव नादी सरकार में मुलाजमा नल कीता अपना वादा नवाया है सरकार देश फैसले तो बाद हिमाचल देश सरकारी मुलाजमा च जश्न दा महाल है हिमाचल सरकार ने अपनी पहली कैबिनेट जो ना सिरफ ओल्ड पेंशन स्कीम बलकी दो होर वादया नुवी पूरा करन दिलेई कदम अगे बदाया पहली कैबिनेट मीटिंग देविच जो फैसले लए गए ने उना चो एक फैसला था पुरानी पेंशन स्कीम दी बहाली दाया इस तो इलावा एक लाख नौजबाना नू रुजगार देन देलेई कैबिनेट सबकमेटी दा गठन कार देता गया इस दिनाल ही औरता नलकीता पंद्रा सो रुपे दा वबादा पूरा करन देलेवी कैबिनेट सबकमेटी बना देती गई है ये सरकार केबल सबकमेटी वाली सरकार बनके रहे गी है पंद्रा सो रुपे की घोशना इन्होंने महिलाओं के लिए करी और प्रतिमा महिलाओं को पंद्रा सो देने की बात करते हैं उस पे मापदंड बनाएंगे पहले तो यह मापदंड निया जब वादा कर रहे थी एक लाग युवाँ के लिए एक योजना बनाने की बात करी कि हम एक रोड मैप बनाएंगे वो भी सबकमिटी बनाएगी पहले जब इन्होंने वादा किया था तब ऐसी कोई बात नहीं हु इस तो इलावा पांज लाख सरकारी नौकरियां दा बादा पहली कैबिनेट दे विच ही एक लाख रुजगार देन दा बादा और तानू हर महिने पंत्रा सो रुपे देन दा बादा इस तो इलावा तिन सो युनिट बिज़्डी मुफ्थ देन कटो कट मज़्दूरी बुदौन खेतीय ते बागबानी आयोग दे गठन तो इलावा दस गरंटियां दितिया गिया सान। इना चो तेन एहम गरंटियां ते काम शुरू हो गया हाली देविच हिमाचल सरकार डीजल ते बैट वदा उनकारन सवाला चुकिरी सी डीजल मेंगा होन कारन लोकां देविच रोस पाया गया सी पर पुराणी पेंशन सीम दी बहाली दिनाल सुखु सरकार ने सरकारी मुलाजमानों खुशकरन दी कोश्च कीतीया